Welcome back my dear kids. How are you? I hope you all are fine. So today we will start our new chapter of science book by Brain Root series. The name of our book is Science Spark Class 1 और हमारे चैप्टर का नाम है एयर AROUND US. एयर मतलब हवा। अब हम पढ़ेंगे हवा के बारे में इस चैप्टर में। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। In this chapter you will learn, इस चैप्टर में आप पढ़ेंगे air is all around us, हवा हमारे चारों तरफ है। Air has movement, air fill space, air has weight और यूजेस ऑफ एयर के बारे में। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम करेंगे वार्म अप। तो चलिए समझाती हूँ मैं आपको ये वार्म अप एक्सरसाइज क्या है। Look at the picture given below. नीचे एक पिक्चर दी हुई है, उसको ध्यान से देखिए। Things filled with air are not coloured, colour these things. आपने देखा पिक्चर में कहीं कलर है और कुछ चीज़ों में कलर नहीं है, तो उन चीज़ों में आपको कलर भरना है, जैसे बैलून, टायर और बॉल। इसमें आप कलर भरेंगे क्योंकि इसमें क्या फिल होती है, एयर। तो आपको बहुत सुंदर से कलर भरने हैं। Can you write the names of the things. अब जो ये चीज़ें हैं क्या आप उनके नाम लिख सकते हैं? तो आपको पिक्चर को ध्यान से देखना है और उनके नाम लिखने हैं। Now we will learn air is all around us. अब हम पढ़ेंगे हवा हमारे चारों तरफ है। Air is all around us. We cannot see it but we can feel it. All living things need air. People, animals and plant cannot live without air. हवा हमारे चारों तरफ है, हम उसे देख नहीं सकते लेकिन हम उसे महसूस कर सकते हैं। जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं, जैसे आदमी, जानवर, पेड़ पौधे, इन सबको क्या चाहिए? एयर। वो हवा के बिना जीवित नहीं रह सकते। We feel air in the following cases. हम हवा को महसूस करते हैं कब कब? When we blow into a balloon, जब हम गुब्बारे में हवा भरते हैं। देखिए ये बच्चा गुब्बारे में हवा भर रहा है तो तब हम महसूस करते हैं कि हवा है। When we stand near a table fan, आपके घर में टेबल फैन होगा, उसके आगे खड़े होइए, आपको क्या महसूस होगी? ठंडी ठंडी हवा। तो हम फील करेंगे कि एयर है। Inside your mouth when we blow our cheeks, जब आप अपनी चीक्स को ब्लो करते हैं, कैसे? ऐसे, तो आप महसूस करेंगे कि क्या है, हवा है। When we stand sleep under a ceiling fan, सबके घर में पंखे लगे होते हैं। जब आप पंखे के नीचे खड़े होंगे या सोएंगे तो आप महसूस करेंगे किसे, हवा को। When we fan ourselves with a book or a hand fan, कई बार हमें गर्मी लगती है, हम बुक से ऐसे हवा करते हैं तो हम उस समय महसूस करेंगे किसे, हवा को। एयर हैज मूवमेंट, एयर में क्या है, मूवमेंट है। When air moves it called wind, जब हवा चलती है उसे हम विंड कहते हैं। Wind helps to move things like kite and sail boat, जब हवा चलती है तो हम पतंग उड़ा सकते हैं और सेल बोट मतलब नाव चलती है। कब? जब हवा चलती है। Now we will learn that air fill space. अब हम पढ़ेंगे कि हवा जगह घेरती है कैसे। What give shape to a blown up balloon. खाली गुब्बारा है, जब उसे आप फुलाते हैं तो उसको एक शेप मिलता है, एक आकार मिलता है। कैसे मिलता है? क्योंकि you blow air into the balloon, क्योंकि आपने गुब्बारे में क्या भरी है, हवा भरी है। The air takes up the space inside the balloon, और हवा ने बैलून में क्या लिया, स्थान घेरा, जगह को घेरा। It gives the balloon shape, और उसने बैलून को शेप दी। देखिए ये बैलून है जिसमें हवा नहीं है, उसकी शेप अलग है। जब आपने बैलून में हवा भरी तो उसकी शेप अलग हो गई। डू you know, क्या आप जानते हैं, air is present everywhere on the earth. क्या आप जानते हैं धरती पर क्या है, चारों तरफ हर जगह हवा है। Now we will learn that air has weight. Air में भार होता है। Which of the two balloons will be heavier? दोनों में से कौन सा गुब्बारा भारी होगा? The blown up balloon is heavier than the flat one. जिस गुब्बारे में हवा भरी होगी वो भारी होगा, किससे? बिना फूले हुए गुब्बारे से। This shows that air has weight. तो इससे हमें पता चलता है कि हवा में क्या है, भार है, वेट है। खाली गुब्बारे का कोई भार नहीं होता, लेकिन जब आप उसमें हवा भर देंगे तो वो क्या होगा, भारी हो जाएगा। Now time to test your skill. Write true and false for the following. Wind helps a kite to fly. Wind help करती है पतंग की उड़ने में। Yes, this is true.
Next one, a blown up balloon is lighter than a flat one. भरे हुआ गुब्बारा ज़्यादा हल्का होता है। किसके अकॉर्डिंग? खाली गुब्बारे के लिए। नो, दिस इज फॉल्स। जिसमें हवा होती है वो गुब्बारा ज़्यादा भारी होता है। Number three and number four you will do by yourself. Now I will tell you uses of air. We have read that all living things need air to live. हमने पढ़ा है कि सभी लिविंग थिंग्स को जीने के लिए क्या चाहिए? हवा चाहिए। All plants and animals living in water uses the air present in water to breathe. जितने भी जानवर या पेड़ पौधे पानी के अंदर होते हैं वो क्या करते हैं? वाटर में ब्रीथ करते हैं, क्योंकि पानी में क्या है? एयर है, हवा होती है, जिनके द्वारा वो सांस लेते हैं और जीवित रहते हैं। डू यू नो, क्या आप जानते हैं, व्हेन वी ब्रीथ इन, जब हम सांस अंदर लेते हैं, वी टेक इन एयर, हम हवा को अंदर ले रहे हैं। व्हेन वी ब्रीथ आउट, जब हम सांस छोड़ते हैं, we push out impure air from our body, तो हम दूषित हवा को अपनी बॉडी से बाहर करते हैं। Air is also needed for burning, जलने के लिए भी हवा की आवश्यकता है। तो चलिए एक एक्टिविटी से समझते हैं। A candle is lit with a matchstick, एक मोमबत्ती जलाई गई माचिस से। The burning candle is covered with a glass jar, एक ग्लास के जार से इस कैंडल को क्या करा, जलती हुई कैंडल को ढक दिया। The candle goes out after some time as there is no air left inside the glass to keep it burning. जब आपने मोमबत्ती को ग्लास से ढक दिया तो थोड़ी देर बाद क्या हुआ, मोमबत्ती बुझ गई। क्यों? क्योंकि उसमें एयर नहीं थी। तो आपने देखा कि जलने के लिए भी किसकी आवश्यकता है, एयर की। Air makes kite and parachute fly. Wind makes the blade of a windmill move. Air can be filled in footballs, tires and balloon. आपको पता है कि पतंग और पैराशूट किसकी मदद से उड़ते हैं? हवा की मदद से। और आपको पता है विंड मिल की जो पंखुड़ियाँ होती हैं वो किसके सहारे से घूमती हैं? एयर के सहारे से। और फुटबॉल, टायर और बैलून में क्या भरी जाती है? हवा भरी जाती है। Now time to go in flashback. चलिए फ्लैशबैक में चलते हैं। Air is all around us, हवा हमारे चारों तरफ है। एयर फिल्स स्पेस, All living things need air to breathe. Fish breathe through gills. आपको पता है सभी लिविंग थिंग्स को सांस लेने के लिए क्या चाहिए? एयर। और फिश किससे सांस लेती है? अपने गिल्स से। People, animal and plant cannot live without air. Air is needed for burning. जलने के लिए भी हवा की आवश्यकता है। Wind helps to move things like kite and sailboat. Now time to do exercise. Tick right the correct option. सही ऑप्शन पे टिक का निशान लगाइए। We fill the tubes of cycle with, हम साइकिल की ट्यूब को भरते हैं किससे? वाटर, सैंड, एयर या स्टोन से। साइकिल की ट्यूब में एयर भरी जाती है। वी नीड एयर फॉर, हमें हवा की आवश्यकता पड़ती है किस लिए? ईटिंग, ब्रीथिंग, प्लेइंग और डांसिंग। हमें ब्रीथिंग मतलब सांस लेने के लिए। Number three and number four you will do by yourself. Exercise B, choose the correct answer and fill in the blanks. सही आंसर को चूज करिए और खाली जगह को भरिए। We feel dash when we switch on a fan. हम कैसा फील करते हैं जब हम फैन के स्विच को ऑन करते हैं? एयर या वाटर, हम किसे महसूस करते हैं? We feel air, A I R air. Number two, air fills up, water या स्पेस। एयर क्या फिल करती है, क्या घेरती है? Space, S P A C E space. Number three, all living things need dash to breathe. सब लिविंग थिंग्स को सांस लेने के लिए चाहिए क्या? एयर या वाटर? उन सबको एयर चाहिए, A I R air. Number four and number five you will do by yourself. Now time to do matching. अब हम मैचिंग करेंगे। यहाँ पे दो कॉलम हैं, कॉलम ए और कॉलम बी। तो कॉलम ए में जो नाम है या जो दिया हुआ है, जो स्टेटमेंट दी हुई है, उनको पढ़िए और सही से मैच करना। नंबर वन, एयर इज, हवा है। Gill all around us, need air to breathe, contain air is called wind. तो सही ऑप्शन है air is all around us, हवा हमारे चारों तरफ है। फिश ब्रीथ थ्रो, फिश किससे सांस लेती है? Fish breathe through गिल्स। गिल्स की मदद से सांस लेती है। Number three, moving air. Moving air को क्या कहते हैं? Moving air is called wind. Living thing, living things को क्या चाहिए? नीड एयर टू ब्रीथ, सांस लेने के लिए हवा चाहिए। Number last, football, parachute contain air. Football और पैराशूट में क्या होती है? हवा होती है। Now exercise D, answer the following questions. My dear kids, once again you will read your chapter carefully and exercise D you have to do by yourself. In this chapter we have learnt about air and uses of air. I hope you learned so many things from this video and stay tuned for next video. Till then, take care. Bye-bye.